नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Kalam study में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे CTET का लेवल फर्स्ट का जो पेपर हुआ है उस लेवल फर्स्ट के संपूर्ण आंसर की हम इस वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो को दोस्तों आप शुरू से लेकर अंत तक पूरा जरूर देखें, तो नीचे कमेंट करके हमें बताएं कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा, तो आपके कितने क्वेश्चन इस पेपर में सही हो रहे हैं। दोस्तों जो आंसर की हम आपको दे रहे हैं वो एकदम एक्यूरेट सही आंसर की है, इसलिए आपको किसी प्रकार की कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो अब चर्चा करेंगे इस वीडियो में एनवायरमेंटल स्टडीज यानी पर्यावरण अध्ययन का जो पार्ट था उस पार्ट की इकसठ क्वेश्चन से लेकर जो नब्बे क्वेश्चन तक हैं वो सभी हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। इसके अलावा जो मैथमेटिक्स का पार्ट था और जो सीडीपी का पार्ट था, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडोलॉजी का पार्ट था, उन दोनों के आंसर की का वीडियो बनाकर भी हमने डाल दिया है। यदि वह आपने नहीं देखा है तो हमारे चैनल के होम पेज पर जाकर आप वह देख सकते हैं, या नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ मिल जाएगा, वहाँ पर आप देख सकते हैं। तो अब शुरू करते हैं दोस्तों एनवायरमेंटल स्टडीज़ का पार्ट। तो क्वेश्चन नंबर देखते हैं। तो इकसठ नंबर क्वेश्चन है, मेरे पास जो पेपर है वह पी कोड का पेपर है। पी कोड के अलावा किसी और कोड का आपके पास पेपर है तो आप इसमें से क्वेश्चन मैच कर लीजिए और क्वेश्चन का क्रम ऊपर नीचे हो जाएगा, लेकिन क्वेश्चन सेम रहेगा और आंसर भी सेम रहेगा। तो अब हम चर्चा करते हैं दोस्तों। क्वेश्चन है, कोई व्यक्ति उनतीस नवंबर 2019 को एक एक्सप्रेस ट्रेन में सूरत गुजरात से नागरकोइल केरल जाने के लिए बैठा। यह ट्रेन सूरत से उन्नीस बजकर पैंतालीस मिनट पर चली और एक दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर नागरकोइल पहुंची। यदि सूरत से नागरकोइल के बीच ट्रेन मार्ग की दूरी इक्कीस सौ बीस किलोमीटर है तो इस यात्रा में ट्रेन की औसत चाल क्या थी? तो ट्रेन की जो औसत चाल थी वह थी दोस्तों तिरपन किलोमीटर प्रति घंटा। तो हम बिना किसी आपका समय गवाए डायरेक्ट आंसर पर चर्चा करेंगे और डायरेक्ट आंसर आप देख सकते हैं। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान है उस घंटे के निशान को भी जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे जितने भी आंसर की बाकी हैं वो सभी आंसर की आते ही आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए तो और भी बहुत सारे स्टडी मटेरियल हम डालते हैं वह आप तक पहुँच पाए। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त वेट लिफ्टर है? तो कौन है दोस्तों? तो ख्याति प्राप्त जो वेट लिफ्टर है उसका नाम है कर्णम मल्लेश्वरी। तो कर्णम मल्लेश्वरी इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है, नीचे दिया गया कौन सा एक समूह जड़ों का है? तो कौन सा एक समूह है जो है जड़ों का है, यानी जिसमें जड़ें पाई जाती हैं, जड़ें। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों गाजर, चुकंदर और मूली। तो ये गाजर, चुकंदर और मूली ये तीनों जमीन के अंदर होते हैं, इसलिए इसे जड़ों का समूह कहा गया है और इसका ये इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है, रेगिस्तानी ओक नाम का एक पेड़ है जो पाया जाता है, कहाँ पर पाया जाता है? तो रेगिस्तानी ओक पाया जाता है दोस्तों, ये रेगिस्तानी ओक है, ये ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, तो ऑस्ट्रेलिया इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, निफेंथिस वह पौधा जो शिकार करता है के विषय में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। तो नीचे आपको ये चार कथन दिए गए हैं, ये आप आराम से इसको पढ़ लेना। अब इसके बारे में इनमें से सही कथन कौन कौन से हैं वह देखते हैं। तो इसका राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा, तो केवल ए और बी इसका राइट आंसर हो गया, यानी ये केवल ए और बी है वह राइट आंसर हो गया। ए बी में क्या दिया गया है, ये पौधा ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत में मेघालय में पाया जाता है और इसका आकार गढ़े जैसा होता है और इसका मुंह एक पत्ती से वह ढका हुआ रहता है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वह है, भारत की आज़ादी से पहले महात्मा गांधी ने जिस दांडी से समुद्र तट तक अपनी प्रसिद्ध यात्रा की थी वह भारत के नीचे दिए गए किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों ये भारत के किस राज्य में स्थित है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गुजरात। तो ये दांडी गुजरात में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। उच्च ज्वर यानी तेज बुखार के साथ कंपकपी जिसका उपचार सिंकोना पेड़ की छाल, सिंकोना पेड़ की छाल से किया जा सकता है वह है, वह कौन सा दोस्तों? इसका राइट आंसर क्या हो गया? तो इसका जो राइट आंसर हो गया वह हो गया मलेरिया। तो मलेरिया का उपचार इससे किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, किसी डॉक्टर का घर एक्स पर स्थित है तथा उसका अस्पताल वाई पर स्थित है। डॉक्टर के घर से अस्पताल जाने के लिए कोई सीधी सड़क नहीं है, अतः डॉक्टर पहले ए पर जाते हैं जो अक्ष के ठीक पूर्व में 600 मीटर की दूरी पर है, फिर वह बी पर जाते हैं जो ए से ठीक दक्षिण में 450 मीटर की दूरी पर है, फिर वह सी पर जाते हैं जो बी से ठीक पश्चिम में 120 मीटर की दूरी पर स्थित है। अंत में वह वाई पर अपने अस्पताल पहुंचते हैं जो सी के ठीक उत्तर में 90 मीटर की दूरी पर है। अस्पताल के सापेक्ष डॉक्टर के घर की सही दिशा क्या होगी? तो सही दिशा क्या होगी दोस्तों, आप नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। और वैसे जो इसका राइट आंसर होगा वह होगा उत्तर पश्चिम। उत्तर पश्चिम इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट है, चेराऊ नाच कहाँ के लोग करते हैं, यानी चेराऊ नाच ये कहाँ पर किया जाता है, किस राज्य में किया जाता है? तो जो चेराऊ नाच है दोस्तों ये मिजोरम में किया जाता है, तो मिजोरम इसका राइट आंसर हो गया। अगला है, तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य कौन से हैं? तो तमिलनाडु के जो निकटवर्ती राज्य हैं उनमें होंगे दोस्तों आंध्र प्रदेश, केरला और कर्नाटक। तो ये चार नंबर राइट आंसर हो गया। आंध्र प्रदेश, केरला और कर्नाटक हैं तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य हैं। अगला देखते हैं, एनसीएफ 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से क्या प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन शिक्षण का उद्देश्य नहीं होना चाहिए, कौन सा नहीं होना चाहिए? तो ये चारों ऑप्शन में दिए गए हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा दोस्तों? तो वह हो जाएगा पर्यावरणीय समझ के द्वारा बच्चों में सटीक संख्यात्मक कौशल का विकास करना, ये इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन कक्षाओं थर्ड से फिफ्थ तीन, तीसरी से पांचवी के लिए एक विशेष क्षेत्र है जो संकलित करता है। जो क्या संकलित करता है? जो दोस्तों पर्यावरण शिक्षा, सामाजिक अध्ययन और विज्ञान की अवधारणाओं और मुद्दों को संकलित करता है। तो ये इसका राइट आंसर हो गया। दोस्तों आपको इस वीडियो की पीडीएफ फाइल चाहिए, यानी कंप्लीट पेपर और उसकी कंप्लीट आंसर की चाहिए, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां पर जाकर आप हमारे Telegram ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जहां पर आपको पूरा पेपर और पूरी आंसर की आपको मिल जाएगी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन के संदर्भ में सही है? तो इन चारों में से पर्यावरण अध्ययन के संदर्भ में कौन सा आंसर सही है वह देखते हैं। तो इसका राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर जो होगा वह होगा दो नंबर, यानी पहली और दूसरी की कक्षाओं के लिए भाषा और गणित के माध्यम से पर्यावरण अध्ययन पढ़ाया जाता है। ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला है, बच्चों को पर्यावरण अध्ययन को सिखाने के लिए खोजने के द्वारा पर्याप्त समय दिया जाता है, यह इंगित करता है। क्या इंगित करता है दोस्तों ये? तो यह जो इंगित करता है इसका राइट आंसर हो जाएगा पर्यावरण अध्ययन सूचनाओं के द्वारा सीखा जाता है, या इसमें आप दोस्तों ये पर्यावरण अध्ययन बाल केंद्रित है, ये दोनों आंसर हो सकते हैं और ये दोनों इसमें सही हो सकते हैं। बोर्ड पर डिपेंड है कि बोर्ड कौन सा आंसर इसका सही मानेगा। इसको आप दोस्तों फिर चेक कर लेना, इसमें से दो और तीन नंबर दोनों हो सकते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम के सुझावित प्रकरणों का उपप्रकरण है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों जानवर। तो जानवर इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के लिए वांछनीय गतिविधि है? तो कौन सी जो है वांछनीय गतिविधि है? तो इसमें दोस्तों हो जाएगा पर्यावरण अध्ययन की अवधारणाओं से संबंधित महत्वपूर्ण सूचनाओं को बच्चों को देने के लिए प्रेरित करना, यह इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन में बच्चों के द्वारा ज्ञान की रचना में महत्वपूर्ण है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये जो क्वेश्चन है दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, बी और सी, यानी बच्चों का सक्रिय भाग लेना, बच्चों के समुदाय का सदस्य, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तकें, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो एक नंबर ए, बी और सी इसका सही उत्तर हो गया। अगला जो क्वेश्चन है वह देखते हैं। क्वेश्चन है दोस्तों, बच्चों को पर्यावरण अध्ययन सीखने में प्रभावशाली तरीके से जोड़ा जा सकता है। तो कैसे जोड़ा जा सकता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वह भी होगा दोस्तों ए, बी और सी, यानी ये चार नंबर इसका सही उत्तर होगा। यानी कैसे जोड़ा जा सकता है? वृत्तांत, कहानियां और शिक्षक के द्वारा अवधारणाओं की प्रभावशाली व्याख्या के द्वारा उनको जोड़ा जा सकता है। तो ये इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के द्वारा बच्चों को जानवरों का अवलोकन और उनका चित्र बनाने को प्रेरित करने का उद्देश्य क्या है? तो इसका दोस्तों क्या उद्देश्य है? तो इसका जो उद्देश्य है वह क्या होगा? वह ए, बी और सी बी इसमें राइट आंसर होगा।
तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बच्चों को रचनात्मक का विकास करना, बच्चों में अवलोकन और रचना कौशलों का विकास करना, बच्चों के सौंदर्य संवेदना का विकास करना। तो इसमें ये तीनों सही होंगे। तो इसका चार नंबर वह राइट आंसर हो गया। अगला जो क्वेश्चन है वह है, पर्यावरण अध्ययन में शिल्पकला और चित्रकला को समूह में करके सीखने पर बल दिया जाता है, क्यों दिया जाता है, कारण क्या है इसका? ये चारों आपको दिए गए हैं, इन चारों में से राइट आंसर क्या होगा? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों जो होगा वह होगा बी और सी। बी और सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। यानी समूह में सीखना सहपाठी द्वारा सीखने को प्रोत्साहित करता है, तो समूह में सीखना कक्षा में सामाजिक अंतःक्रिया को बेहतर करता है। तो बी और सी इसका सही उत्तर हो गया। अब देखते हैं इक्यासी नंबर का क्वेश्चन। तो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन को सीखने का प्रभावशाली संसाधन है? तो कौन सा है जो पर्यावरण अध्ययन को सीखने का प्रभावशाली संसाधन है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों ए, बी और सी, यानी परिवार के सदस्य, समुदाय के सदस्य और समाचार पत्र, इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित सीखने के कौन से सिद्धांत का पर्यावरण अध्ययन में अनुसरण होता है? पर्यावरण अध्ययन में किसका अनुसरण होता है? तो ज्ञात से अज्ञात का इसमें अनुसरण होता है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, तो सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुपों में से अधिक से अधिक शेयर कर दें, जिससे सभी तक ये आंसर की पहुंच पाए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण अध्ययन में सीखने का रचनात्मक आकलन का साधन नहीं है? तो कौन सा नहीं है? तो ये दोस्तों वार्षिक उपलब्धि परीक्षण है, यह नहीं है, तो ये इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किसको पर्यावरण अध्ययन में बच्चों के आकलन में दूर करना चाहिए? तो किसको दूर करना चाहिए? इसमें दोस्तों बच्चों के उत्तरों को सही या गलत में आंकने से इसको दूर करना चाहिए। नेक्स्ट है, कक्षा एक कक्षा पांचवीं या एक कक्षा पाँच के शिक्षक एक क्रियाकलाप का संचालन करती है जिसमें वह कक्षा के बच्चों से फर्श पर चीनी के कुछ दाने डालने को कहती है और उनको चींटियों के आने का इंतजार करने को कहती है। बच्चों को इस क्रियाकलाप से अर्थपूर्ण सीखने को मिल सकता है यदि शिक्षक क्या करे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये दोस्तों पिचासी नंबर का क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर जो होगा वह हो जाएगा दोस्तों कि बच्चों को क्रियाकलाप का अवलोकन, अनुभव साझा और उस पर चर्चा करने को प्रेरित करे। अगला क्वेश्चन जो है वह है, नीचे दी गई सूची पर विचार कीजिए। कछुआ, घड़ियाल, कौवा, बतख, मछली, इस सूची में से निम्न में से कौन सा दूसरों से भिन्न है? तो इनमें से कौन सा भिन्न है इस पर आपको विचार है करना है। तो मछली, कौवा, घड़ियाल, कछुआ, तो इसमें से कौवा है जो भिन्न होगा। तो दो नंबर इसका राइट आंसर हो गया। ये तीनों पानी में रहते हैं और कौवा पानी में नहीं रहता है। नेक्स्ट देखते हैं, एक कॉलम फर्स्ट और कॉलम सेकंड दिया गया है, इसमें शहर और राज्य दिए गए हैं और सामने जो कॉलम दिया गया है अत्यधिक पसंद है भोजन, यानी हांगकांग में क्या पसंद किया जाता है, केरल में क्या है, कश्मीर में और गोवा में क्या क्या पसंद किए जाते हैं। तो इसका जो राइट आंसर जो होगा वह हो जाएगा दोस्तों दो नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी ए में पांचवा मिलान कर दीजिए, यानी हांगकांग में दोस्तों पका हुआ सांप है वह पसंद किया जाता है। और बी में एक केरल में दोस्तों किसी भी करी के साथ उबला टेपियोका पसंद किया जाता है। और सी में दो कर दो, यानी कश्मीर में सरसों के तेल से बनी हुई मछली पसंद की जाती है। और जो बचा गोवा, और गोवा में दोस्तों नारियल के तेल से में बनी समुद्र की मछली पसंद की जाती है। तो ये इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है नीचे दिए गए पक्षियों की कौन सी प्रजाति झटके से अपनी गर्दन आगे पीछे करती है? तो पक्षियों की कौन सी प्रजाति झटके से अपनी गर्दन को है आगे पीछे करती है? तो ये दोस्तों मैना है, ये झटके से अपने गर्दन को आगे पीछे करती है। अगला जो क्वेश्चन है वह है घरों के नीचे दिए गए विवरणों पर विचार कीजिए, यानी ये तीनों विवरण दिए रखे हैं और इनमें से सही कथन कौन से कौन से हैं वह आपको छांटने हैं। तो सही कथन जो होंगे वह दोस्तों होंगे ए और सी। तो ए और सी वह सही कथन होंगे, ये बी गलत हो गया। तो राजस्थान के गांव के लोग मिट्टी के घरों जिनकी छतें कंटीली झाड़ियों की होती है में रहते हैं। बिल्कुल दोस्तों ऐसा पहले होता था, अभी भी कुछ हिस्सों में ऐसा होता है। और दूसरा जो मनाली हिमाचल प्रदेश में घर बांसों के खंभों पर बनाए जाते हैं, ये रोंग है। तीसरा है लेह में पत्थर के दो मंजिले घर बनाए जाते हैं तथा नीचे की मंजिल पर जरूरत का सामान और जानवरों को रखा जाता है। तो ये ए और सी इसका राइट आंसर हो गया। अब देखते हैं इस एनवायरनमेंट पर्यावरण अध्ययन का अंतिम क्वेश्चन है जिसका राइट आंसर क्या होगा। हाथियों के विषय में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। तो हाथियों के विषय में नीचे दिए जो कथन है उन पर विचार करना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह दोस्तों सी, डी और ए होगा, यानी बी को छोड़कर बाकी तीनों सही होंगे। तो इसमें हम देखते हैं कि हाथी बहुत कम आराम करते हैं, ये एक दिन में केवल दो से चार घंटे ही सोते हैं, तो ये सही हो गया। एक बड़ा हाथी एक दिन में 200 किलो से अधिक पत्तियां और झाड़ियां खा लेता है, ये गलत है। दूसरा है इन्हें पानी और कीचड़ में खेलना बहुत भाता है और इससे इनके शरीर को ठंडक मिलती है। और किसी हाथियों के झुंड में सबसे बुजुर्ग हथिनी ही सभी फैसले लेती है। तो ये ए सी डी इसमें सही उत्तर हो गया। तो ये दोस्तों हमने तीस क्वेश्चन जो है पर्यावरण अध्ययन के कर लिए। इसके अलावा दो वीडियो अपने हमने बनाकर डाल दिए जो मैथमेटिक्स और साइकोलॉजी बोले या फिर चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडोलॉजी के हमने डाल दिए, उसके आंसर की हमने डाल दी है। तो सभी में दोस्तों आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं वह आप हमें नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो को दोस्तों लाइक जरूर करें, सभी दोस्तों के साथ अधिक से अधिक से शेयर जरूर कर दें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल Kalam Study को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान है उस घंटे के निशान को आप जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। धन्यवाद दोस्तों।